जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel और दोस्तों ऐप में। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये Self Study Classes, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको Self Study Classes का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे।
हिंदी किस परिवार की भाषा है? कई बार पूछा गया प्रश्न है, जल्दी से बता दीजिए। यदि हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, ये प्रश्न नहीं आता तो भी आपकी तैयारी जीरो ही है। तो आपको बता दें कि हिंदी भारोपीय परिवार की भाषा है। बिल्कुल सभी कमेंट में उत्तर बता रहे हैं कुछ दोस्त। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? सबसे ज़्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है? तो बिल्कुल सही आप लोगों ने समझा, हिंदी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है। इसी टाइप के प्रश्न आपके पेपर में आएंगे। हिंदी भाषा का जन्म हुआ है, जल्दी से बता दें किससे हुआ है। ये वेरी वेरी I am P, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाएंगे और गड़बड़ कर देते हैं। तो इन तीन ऑप्शन में से ही आप बता दें कि हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ है। जल्दी बता दें। हाँ, हिंदी भाषा का जन्म जो हुआ है वह है अपभ्रंश से। किससे? अपभ्रंश से। दोस्तों यदि आपने भी हमारे पिछले ने ना देखे हों आपने पूरे इसके पार्ट, तो आप यूट्यूब पर टॉप 50 स्टडी हमारे चैनल पर जाकर के क्रम से प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको सारी तैयारी आगे के पार्ट आपको मिलते रहें। तो आप लोग ज़रूर जुड़ें हमारे यूट्यूब चैनल टॉप 50 स्टडी से और लाइक ज़रूर करें। निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? हिंदी के अंतर्गत कौन सी नहीं आती है? तो आपको बता दें कन्नौजी, बांगरू, अवधी तो आती है, लेकिन तेलुगु जो है वह हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है। तो डी उत्तर ठीक हो जाएगा। जल्दी से कमेंट करना है हमारे बताने से पहले। हिंदी की विशिष्ट बोली राजभाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध हुई? जल्दी से बता दें किस रूप में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हुई है। तो हिंदी की जो विशिष्ट बोली ब्रज भाषा है उसको क्या किया है, कवियों ने अपने काव्य की भाषा बनाया है। कई काव्य रचनाएं इसमें लिखी गई हैं ब्रज भाषा में, ठीक है। सूरदास इत्यादि ने लिखी ना। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? भारतवर्ष में आप किस वर्ग में हिंदी को रखेंगे? तो आपको बता दें राजभाषा के रूप में हिंदी को रखते हैं। किस भाषा के रूप में? राजभाषा के रूप में। याद कर लेना बिल्कुल।
महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया, ढूंढारी बोली है किसकी है ढूंढारी? जल्दी से बता दें। तो ढूंढारी जो वह है वह हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर आप बता रहे हैं पूर्वी राजस्थानी की, ठीक है, पूर्वी राजस्थानी ढूंढारी। दोस्तों <clears throat> थोड़ा सा आज गला खराब है, फिर भी मैं प्रश्न लेकर के आया हूँ आपका, क्योंकि कंप्लीट करने हमें एक हज़ार प्रश्नों का लक्ष्य रखा है, इसलिए निरंतर हम वीडियो ला रहे हैं। बहुत सारे हमारे चैनल पर अपलोड हो चुके हैं और बहुत सारे आगे होने हैं। चलिए, ब्रजबुली नाम से जानी जाती है, कौन सी जानी जाती है ब्रजबुली नाम से? तो आपको बता दें कि जो पुरानी बंगला है उसको ब्रजबुली भी कहते थे, याद रखिएगा। पुरानी बंगला को क्या कहते हैं? ब्रजबुली। बिल्कुल यही याद करते जाएं, या कम से कम दो बार एक वीडियो को देखेंगे तो परफेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? अब इनमें से बताना है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। तो आपको बता दें कि जो आ, मराठी भाषा है वह किसमें लिखी जाती है? देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। सिंधी है वह ब्राचड़ में लिखी जाती है, ऐसे अलग अलग हैं, ठीक है। और देवनागरी में कौन कौन सी लिखी जाती हैं? तो मेन जो है वह संस्कृत और हिंदी, इन दो में से पूछा जाता है, तो वो भी याद रखिएगा। आगे देखें, एक मनई के दुबे बेटवे रहन, ये बोली और भाषा से संबंधित इसमें थोड़े ज़्यादा प्रश्न लिए हैं, जिससे आपका ये चैप्टर लगभग कंप्लीट हो जाए जो जो पूछे जाते हैं। एक मनई के दुबे बेटवे रहन, ओह माह लहरवा अपने बाप से कहिए दादा, धन मा जबन हमरा बखरा लगत होए तबन हम दे दे। यह अवतरण हिंदी की किस बोली में है? जल्दी से बता दें किस बोली है, है? तो यह जो है वह मनई, दवाई, ये सब आते हैं अवधि के अंतर्गत। किसके अंतर्गत आते हैं? हाँ, तो अवधि भाषा के अंतर्गत आते हैं, अवधि हो जाएगी ये। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा की अपभ्रंश है? संस्कृत की अपभ्रंश किस भाषा को कहा जाता है? वेरी वेरी आईएमपी। तो आपको बता दें संस्कृत की जो अपभ्रंश कहा जाता है वह कहा जाता है पाली को, ठीक है। संस्कृत, संस्कृत से है पाली, पाली से प्राकृत, ऐसे निकली ना। अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? अधिकतर जो भारतीय भाषाएं थी उनका विकास किस लिपि से हुआ है, जल्दी से बता दें। तो आपको बता दें सबसे ज़रूरी क्वेश्चन हो जाए जिसको हम कह देंगे वेरी वेरी आईएमपी, उसको रट लेना है। तो आपको बता दें कि अधिकतर जो भारतीय भाषा का विकास हुआ ब्राह्मी लिपि से। कैसे याद रखेंगे कि लोग कहते हैं सब सबको किसने बनाया? ब्रह्मा जी ने। ऐसी भारतीय भाषा कहाँ से निकली? ब्राह्मी लिपि से। तो आप ऐसे याद भी रख सकते, कुछ भी अपनी ट्रिक लगा सकते। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? अभी हमने बता ही दिया था कि हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। आगे वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। वर्तमान जो हिंदी है उसका प्रचलित रूप क्या है? तो आपको बता दें कि अपन लोग जो शुद्ध परिनिष्ठित हिंदी का जो रूप है वर्तमान हिंदी का, वह है खड़ी बोली। हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है। छत्तीसगढ़ी बोली कौन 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 सी है जल्दी से बता दीजिए। तो छत्तीसगढ़ी जो है वह है, हाँ बिल्कुल कमेंट में उत्तर करते जाएं, पूर्वी हिंदी। और अभी तक लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। इसकी हमने ट्रिक आपको बताई थी, अब छत्तीसगढ़ी, अब छत्तीसगढ़ी मतलब अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये पूर्वी हिंदी की भाषा है। पूर्वी हिंदी मतलब अब छत्तीसगढ़ी, तो अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ऐसी ट्रिक से हम पढ़ाते रहते हैं कई सारे वीडियो आपको, तो आप पूरी तैयारी सिलेबस के अनुसार करना चाहते हैं तो भी चैनल से जुड़ करके कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है जल्दी से बता दें। तो आपको बता दें कि पश्चिमी हिंदी की जो बोली है वह बुंदेली तो है, ब्रज भी है, कन्नौजी भी है, बघेली नहीं है। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बघेली। आगे महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? अनुच्छेद बताना है सबको, बिल्कुल ये तो रटा ही हुआ है यदि हिंदी पढ़ रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो 343 से 351 तक। दक्षिण भारत हिंदी प्रचारणी सभा का मुख्यालय, वेरी वेरी आईएमपी, कई बार पूछा गया प्रश्न। तो आपको ये बता दें कहाँ पर है, चेन्नई में। दोस्तों प्रश्न अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि हम लोग इतनी मेहनत करते हैं तो आपका भी कर्तव्य है लाइक शेयर करने का और चैनल को सब्सक्राइब करने का। हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम कौन सा है? अभी हमने क्लियर भी कर दिया था हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम। कई लोग जल्दबाजी गड़बड़ कराते हैं तो देखना याद रखना, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और फिर हिंदी, ठीक है, ऐसा। एक आध दिन में गला ठीक हो जाएगा, फटाफट और प्रश्न भी आगे पढ़ेंगे। संविधान के अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन है? अनुच्छेद 351 संविधान के, जल्दी से बता दें किस विषय का वर्णन है। तो आपको बता दें इसमें दिया है हिंदी के विकास के लिए निर्देश, कि हिंदी का विकास होना चाहिए भाई। ब्रज भाषा है, कैसी है ब्रज भाषा? अभी अभी किया था, जल्दी से बता दें, कमेंट कर दें फटाक से, कौन पहले उत्तर बताए। तो ब्रज भाषा कैसी है? पश्चिमी हिंदी है। मगही किस उपभाषा की बोली है? मगही जल्दी से बता देना दोस्तों, मगही किस भाषा की उपबोली है? तो आपको बता दें कि जो मगही है वह बिहारी भाषा की उपबोली है, उपभाषा है।
हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी खड़ी बोली बताना है किस अपभ्रंश से विकसित हुई है। ये बार कई, ये भी कई बार पूछ, पूछा गया। तो हिंदी जो खड़ी बोली है वह शौरसेनी अपभ्रंश, किससे? शौरसेनी अपभ्रंश, ठीक है। खड़ी बोली में क्या सौर गाथाएं लिखी गई ऐसा समझ लेना, तो शौरसेनी अपभ्रंश से निकली है, ठीक है, खड़ी बोली। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनर्संरचना की गई थी, किस सन में की गई थी? इस सन याद कर लेना हमेशा के लिए, 1956 में। और जहाँ तक मुझे याद है पहला भाषा के आधार पर राज्य बना था आंध्र प्रदेश, ठीक है। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? लो, हमने उत्तर यहाँ पर बताया नहीं कि उत्तर यहाँ पर आ ही गया है। अब तो मैंने पहले ही इसको आउट कर दिया था, मुझे लगा कि होगा नहीं, तो क्योंकि ये पीडीएफ हमने अलग से बनाई है 1000 प्रश्नों की, और पूरे प्रश्नों पर हमें आपसे चर्चा भी करना है। वो महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसमें लगभग सारे विषय आपके हिंदी व्याकरण के कंप्लीट हो जाएंगे, सब कुछ एक ही वीडियो में आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो भाषाई आधार पर सर्वप्रथम जिस राज्य का गठन हुआ वो क्या है? आंध्र प्रदेश। तो दूसरी का संबंध किस उपभाषा से है? बघेली का आपको संबंध बताना है, जल्दी से बता दें। बोली एवं भाषा से संबंधित प्रश्न है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बघेली पूर्वी हिंदी से। पूर्वी हिंदी की हमने ट्रिक बताई थी, अब छत्तीसगढ़ी मतलब अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, इस प्रकार से पूर्वी हिंदी से संबंध हो जाएगा। फटाफट कमेंट करें, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया था? वो तिथि बतानी है कि किस तिथि में हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया, जल्दी से बता दीजिए वह तिथि कौन सी थी। हाँ जी, बिल्कुल सही, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा के रूप में निर्धारित किया गया। वर्ष 1955 में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे, कई बार पूछा गया है, वेरी वेरी आईएमपी है। प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको बता दें कि बीजी खैर थे। कौन थे? बीजी खैर। आप इस हिसाब से लगा सकते हैं कि बीजी खैर जब अध्यक्ष बने तो उन्होंने कहा अब अन्य जो विदेशी भाषा है उनकी खैर नहीं रहेगी, हमारी राजभाषा हिंदी ही चलेगी। तो बीजी खैर प्रथम अध्यक्ष थे राजभाषा आयोग के। आगे है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में <clears throat> शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? ये सभी पे बनना चाहिए। तो आपको बता दें उनमें जो भाषा की संख्या है वो टोटल 22, कितनी है? 22 है अनुसूची में भाषाएं। हिंदी की आदि जननी किसको कहा जाता है? बहुत सरल प्रश्न है लेकिन कई बार पूछा गया है। तो हिंदी की आदि जननी है संस्कृत, ठीक है। आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 ईस्वी में आयोजन स्थल था। ये कई बार पूछा गया 2007 का, वैसे और भी सम्मेलन लेकिन 2007 का सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये कहाँ पर हुआ था? तो आपको बता दें कि जो आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 में हुआ वह न्यूयॉर्क में हुआ था, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? भारोपीय परिवार की आपको भाषा बताना है कौन सी नहीं है। तो आपको बता दें कि मराठी गुजराती तो है, हिंदी तो है ही, मलयालम नहीं है, ठीक है। बाकी मराठी, गुजराती और हिंदी भारोपीय परिवार की भाषा है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी आईएमपी, जल्दी से कमेंट कर दें। दोस्तों प्रश्न पसंद आ रहे हो तो लाइक जरूर करना वीडियो को। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम क्या है? प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम विकास की दृष्टि से, देखो हम क्वेश्चन पर टिक लगा रहे थे लेकिन आंसर पर ही टिक लग गया। पाली, क्या है? पाली। पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है। पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म बताना है कौन सा है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो अवधी तो अभी अपन ने पढ़ी थी, पूर्वी हिंदी की है। ब्रज बघेली ये भी नहीं है, छत्तीसगढ़ी बांगरू ये भी नहीं, हाँ खड़ी बोली और बुंदेली ये क्या है? पश्चिमी हिंदी की है, ठीक है, खड़ी बोली हिंदी बुंदेली। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। अर्धमागधी अपभ्रंश से कौन सी बोली विकसित हुई? तो अर्धमागधी अपभ्रंश से बघेली विकसित हुई है, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं, थोड़ा आंसर देखे जाते हैं, आगे बढ़ते हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया, वेरी वेरी आईएमपी, कई बार लोग पूछा गया, इसमें कंफ्यूज होकर गलती करके आए हैं। आपको बताना है देवरा देवनागरी लिपि का सही क्रम, जल्दी से बता दे। <clears throat> तो मैंने बताया सबसे पहले जो लिपि आई थी वह कौन सी थी? ब्राह्मी लिपि आई थी। तो आप देख ले इसी में दिया है ब्राह्मी लिपि, फिर गुप्त लिपि, फिर नागरी, फिर देवनागरी, ठीक है। नागरी से हुई देवनागरी, ठीक है। ब्राह्मी से गुप्त लिपि, गुप्त से नागरी, नागरी से देवनागरी, इस प्रकार से। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है, याद रखिएगा, शब्द मत कर देना, वर्ण है, अक्षर, ध्वनि, ठीक है, इनको ही कहते हैं। वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला किसके समूह को कहेंगे? तो वर्णमाला कहेंगे वर्णों के व्यवस्थित समूह को, याद रखिएगा। वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं? वर्णमाला। बिल्कुल याद रखिए, व्यवस्थित समूह, नहीं तो वर्णों के संकलन करके आ जाओ गलत, नहीं, पूरे ऑप्शन देखना है। निम्न में से कंठ ध्वनियां हैं, तो हम पहले ही आपको पिछले वीडियो जो प्रैक्टिस सेट कराए तो बता चुके हैं कि पूरा का वर्ग कैसा है, कंठ है। तो का और खा कैसी हो जाएगी? कंठ ध्वनियां, उच्चारण स्थान कंठ हो जाएगा। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। कंठ होगा मूर्धा से बोले जाने वाले आपको व्यंजन बताना है। तो डा और ढा, ठीक है, निम्नलिखित में ऐसे अल्प प्राण कौन कौन से? तो हमने बताया था कि प्रत्येक वर्ग का एक, तीन और पांच वर्ण जो होता है अल्प प्राण होता है। जैसे का वर्ग ले लो तो का हो जाएगा, खा नहीं होगा, गा हो जाएगा, गा नहीं, फिर एक, तीन और पाँच, का खा गा घा इंगा हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लगा सकते हैं। तो आप देख लें एक तीन पाँच किसमें दिया है, तो का और गा इसमें दिया है, एक सौ बासठ का बी। एक तीन पाँच अल्पप्राण, दो और चार महाप्राण। पूरे वीडियो आपको देखने हो तो यूट्यूब पर हमारे top fifty study YouTube channel की प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर लगभग पच्चीस तीस वीडियो हिंदी व्याकरण के अपलोड है, आप जा कर के देख सकते हैं। निम्नलिखित में से नासिक व्यंजन कौन सा है? नासिक, नासिक मतलब नासिका जिसका स्थान, उच्चारण स्थान। तो प्रत्येक वर्ग का पंचम वर्ण जो होता है, पांचवा वर्ण, वो कैसा होता है? नासिक होता है, अनुनासिक होता है। तो ईगा क्या हो जाएगा? नासिक हो जाएगा, ना से उच्चारण होता है। ए आई वर्ण क्या कहलाते हैं? ए और आई जल्दी से बता दें, ए आई क्या कहलाती है ध्वनियाँ? हाँ, कौन पहले उत्तर देता है हम देखते हैं। तो ए और जो आई है वह कंठ तालु। संस्कृत में सूत्र है ए दई तो कंठ तालु, मतलब ए और आई कंठ और तालु से उच्चारित होते हैं। ठीक है, संस्कृत के बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, तो आप वो भी देख सकते हैं। हिंदी वर्णमाला में अयोगबाह्य वर्ण कौन से हैं? बिल्कुल अयोगबाह्य जो कहलाते हैं, जो स्वरों के बाद आते हैं, व्यंजनों के पहले आते हैं, वो अयोगबाह्य कहलाते हैं। और अम और आहा कैसे हैं? अयोगबाह्य है। ठीक है, इस प्रकार से आगे देखते हैं। अच्छे लग रहे हो प्रश्न तो लाइक जरूर करना। निम्न में से बताइए किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है। द्वित्व व्यंजन कई बार पूछा गया है, कौन से शब्द में है ये बताना है। तो आपको बता दें कि द्वित्व व्यंजन किसमें है? दिल्ली में। क्यों? ला और ला, मतलब दो व्यंजन एक साथ, एक आधा एक पूरा ऐसा आ जाए तो उससे द्वित्व समझ लेना। ठीक है, एक से होना चाहिए शब्द। सा सा साहा कौन से व्यंजन है? कई बार बता चुके, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। सा सा साहा कैसे है? संघर्षी व्यंजन है। ठीक है, निम्नलिखित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी है। नवीन विकसित ध्वनियां बतानी है, कई बार पूछी गई हैं। हाँ जी, खा और गाय कैसी है? नवीन विकसित ध्वनियां। निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष, जल्दी से बता दें घोष। हाँ बिल्कुल सही, जो यहाँ पर इसमें दिया हुआ है घोष वर्ण के अंतर्गत, उसका उत्तर हो जाएगा माँ। हाँ, तीन में से ही उत्तर बता दें, माँ।
थोड़ा सा गला गड़बड़ है, चलिए आगे। कौन सा अमानक वर्ण है? अमानक वर्ण आपको बताना है, जल्दी से बता दें कौन सा हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही, भा कैसा है? अमानक वर्ण है। दोस्तों संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सा सही नहीं है? संज्ञा और विशेषण की जोड़ी है, इनमें से कौन सा सही नहीं है? विष का विषैला बनता है, सही है। पिता का पैतृक होता है, सही है। आदि का आदिम भी सही है। प्रांत का प्रांतिक सही नहीं है, ठीक है। प्रांत तो अपने आप ही में मतलब वो है, तो प्रांतिक सही नहीं है, बाकी सही है। चले आगे देखें, वेरी वेरी आईएमपी आ गया प्रश्न। कवि का स्त्रीलिंग होगा, कई बार पूछा गया, कभी ये पूछा जाता है शुद्ध लिखने के उसमें, कभी स्त्रीलिंग में, कभी कवित्री का पुल्लिंग, तो क्या होगा इसकी स्त्रीलिंग जल्दी से बता दीजिए। कवि का स्त्रीलिंग, तो आपको बता दें कवि का जो स्त्रीलिंग हो जाएगा वह हो जाएगा कवित्री, ये वाला याद रखिएगा, कवित्री। कई लोग इसको लगा आते हैं डी वाले को, बहुत बड़ी गलती करते हैं। कवित्री नहीं है, कब स्त्री है, कब स्त्री, ठीक है। हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के हैं? तो आपको बता दें कि हिंदी भाषा में जो वचन है वह कितने प्रकार के हैं? दो, एक वचन और बहुवचन। याद रखिएगा संस्कृत में तीन प्रकार के हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। लेकिन हिंदी में कितने प्रकार के हैं? दो प्रकार के। कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल, हिंदी में दो प्रकार, संस्कृत में तीन प्रकार के। लिंग की दृष्टि से दही क्या है? जल्दी से बता दें। दही, दही कैसा शब्द है? अब आप बताओ कि दही जो है, दही खाती है कि खाता है? मतलब दही अच्छा लगता है, अपन ये बोलते ना दही अच्छी लगती तो बोलते नहीं, अच्छा लगता मतलब पुल्लिंग, ऐसा वाक्य बना लिया करें। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहते हैं? जगत फेमस है ये तो सर्वनाम, जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? जल्दी से देखें वाक्य और अशुद्ध प्रयोग किसमें हुआ है। वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती, सही है। आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ, सही है। मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, मैं तेरे को, एक गलत है, मैं तुम्हें होना चाहिए। मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी, ये भी सही है। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, ये वाला गलत है, इसमें सर्वनाम का गलत प्रयोग हुआ है। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है जल्दी से बता दें। मुझे, तो आपको बता दें मुझे जो होता है वह उत्तम पुरुष सर्वनाम है। जब स्वयं की बात हो तो उत्तम पुरुष, सामने वाले तुम की बात हो तो मध्यम पुरुष, और किसी बह इत्यादि की बात हो, बह बे, तो होता है प्रथम पुरुष। याद रखिएगा कि अपन लोग क्या अपने आप को स्वयं को उत्तम मानते, तो मैं, हम दोनों, हम सब की बात हो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष तुम, तुम दोनों, तुम सब, और अन्य पुरुष क्या होते हैं, वह, वे दोनों, वे सब। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं।
<coughs> जल्दी से बता दीजिए, सर्वनाम छह प्रकार के, बिल्कुल सही। चले देखें, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? क्या प्रश्नवाचक है, कुछ अनिश्चयवाचक है, कौन भी प्रश्नवाचक है, यह जो है वह निश्चयवाचक है। यह वस्तु मतलब हम क्लियर है कि ये वाली, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। इनमें से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो देखें, कौन प्रश्नवाचक भी कौन है, जो कोई अनिश्चयवाचक है, कोई क्या पता कौन, कोई, ठीक है, वह निश्चयवाचक हो जाएगा। यह घोड़ा अच्छा है, इसमें यह क्या है? जल्दी से बता दे, यह घोड़ा अच्छा है, यह क्या है? तो जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं, अब यहाँ घोड़े का नाम नहीं बताया, उसको क्या कह दिया? यह घोड़ा, तो ये क्या कहलाएगा? यह सर्वनाम। दोस्तों लाइक जरूर कर दें एक बार वीडियो को तुरंत, यदि आपको प्रश्न पसंद आ रहे हो और आपको पूरे पार्ट पढ़ने हो तो हमारे चैनल टॉप फिफ्टी स्टडी पर जाकर के प्ले लिस्ट में जाकर के क्रम से पूरे पार्ट आप पैंतीस चालीस पार्ट हैं उनको देख सकते हैं। इनमें से संबंध सर्वनाम कौन सा है? संबंध सर्वनाम जल्दी से बता दें। हाँ, तो आपको बता दें कि वह जो है वह क्या है, इसमें से संबंध सर्वनाम है। ऐसे हमारे एक हज़ार प्रश्न की पीडीएफ है दोस्तों, पढ़ते जाएं, फिर आगे पीडीएफ भी आपको हमारे चैनल पे बताएंगे किस प्रकार से आपको पीडीएफ को डाउनलोड करना है। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द क्या कहते हैं? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उनको कहते हैं विशेषण, ठीक है। और विशेष जिसकी विशेषता बतला रहे हैं वो विशेष कहलाता है। विशेषण संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? हाँ, तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द विशेषण है? जल्दी से बता दें कौन सा शब्द विशेषण है। हाँ देखो, इसमें दिया है सच्चा। सच्चा किसी की विशेषता है कि नहीं? कोई सच्चा है तो सच्चा क्या हो जाएगा? विशेषण। निम्नलिखित वाक्य में कुछ शब्द विशेषण है, उसको छांटिए। कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे। जल्दी से बता दीजिए कुछ कैसा विशेषण है? गुणवाचक तो है नहीं, अनिश्चित परिमाणवाचक भी नहीं है। परिमाण में तो होता है एक किलो एक कुछ, ठीक है। सार्वनामिक भी नहीं है, सर्वनाम का प्रयोग नहीं। अनिश्चित संख्यावाचक है। कुछ बच्चे कितने थे कह नहीं सकते, अनिश्चित है वह संख्या, ठीक है। परिमाण में जब किलो इत्यादि, लीटर इत्यादि का वर्णन आता है, लीटर का, ठीक है, लीटर इत्यादि को कहते हैं परिमाण। और संख्या हो गई एक दो दस बीस, तो ये हो गया अनिश्चित। तो इस प्रकार से अनिश्चित संख्यावाचक हो जाएगा। आलस्य शब्द का विशेषण क्या है?
जल्दी बता दीजिए, आलस्य का विशेषण। हाँ जल्दी से पहचान ले, बिल्कुल सही, आलस्य का हो जाएगा आलसी। इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? गुणवाचक विशेषण बताना है, जल्दी से बता दे गुणवाचक कौन सा है। हम्म ठीक। नया क्या है? गुणवाचक विशेषण है। फटाक से डेली हमारी आपको क्लासें मिलती हैं हिंदी व्याकरण की, तो आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं और डेली आप पढ़ते रहें। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? हाँ तो यहाँ पर विशेषण क्या है? निपट। निपट मतलब अत होता है अत्यंत, ठीक है, ऐसा जैसे अपन बोलते निपट मूर्ख, अत्यंत मूर्ख, इस प्रकार से। मानव शब्द से विशेषण बने बनेगा, कई बार पूछा गया है, मानव से क्या विशेषण बनता है? तो मानव से बनता है मानवीय। उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? हाँ, उत्कर्ष का होता है उत्कृष्ट, बिल्कुल सही, फटाक से उत्तर देना है। आदर शब्द से विशेषण बनेगा, आदर से, ऐसे ही प्रश्न आते हैं दोस्तों, आदर से बनेगा आदरणीय। आदर शब्द से विशेषण बनेगा, ये हो गया, रिपीट हो गया है। संस्कृति का विशेषण है, संस्कृति, संस्कृति भी कई बार पूछा गया है। तो संस्कृति का विशेषण क्या हो जाएगा? तो आपको बता दें संस्कृति का जो विशेषण है वह हो जाएगा सांस्कृतिक। दोस्तों लाइक जरूर करें वीडियो को। पशु शब्द का विशेषण क्या है? कई बार पूछा गया है, पशु का इसमें लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं, तो आपको बता दें बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। चार सौ प्रश्न अभी हमारे कंप्लीट हुए, अभी बहुत, अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है, बहुत पढ़ना है, बहुत अच्छी तैयारी परफेक्ट करनी है हिंदी की, वो हम आपको कराएंगे। आप हमारे चैनल से जुड़े रहे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो यहाँ पे पशु शब्द का विशेषण आपको बता दें कि पशु का हो जाएगा पार्श्विक।
बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये Self Study Classes, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको Self Study Classes का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे।